हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो लेक्चर में हम type of package के ऊपर स्टडी करेंगे और इस वीडियो में हम समझेंगे कि type of package क्या होते हैं हमारे java programming के अंदर। अगर package का आपको इंट्रोडक्शन समझना है कि package क्या होता है, कैसे काम करता है, package का क्या मतलब होता है, package से हमें बेनिफिट क्या है, तो फिर आप मेरा एक इंट्रोडक्शन पार्ट का वीडियो है, उस वीडियो को आप देख सकते हैं और वहाँ से समझ सकते हैं। फ़िलहाल मैं इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा package की टाइप्स के बारे में। तो समझते हैं। तो type of package में हमारे पास दो टाइप्स के होते हैं। There are two type of package in Java, ठीक है। सबसे पहला होता है Predefine package, दूसरा होता है user define package. Predefine package को एक और नाम से जानते हैं बिल्ट इन package, ठीक। इसको हम package की कलेक्शन को हम बोलते हैं एपीआई, ठीक है। और जो user define package है ये अपना एक दूसरा package है। इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ Predefine package के बारे में सीखेंगे। जो हमारा नेक्स्ट ट्यूटोरियल होगा उस ट्यूटोरियल के अंदर हम user define package के बारे में सीखेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा बता देता हूँ आपको। Predefine package का मतलब वह package जो java programming के अंदर दिया गया है java डेवलपर के द्वारा, उन्हीं package के ऊपर हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। और user define package वह package होते हैं जो कि हम खुद से क्रिएट करते हैं अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से, ठीक। तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले ये Predefine स्टार्ट करते हैं। Predefine package यानी बिल्ट इन package. कहीं कहीं आपको Predefine package मिलेगा, कहीं कहीं आपको बिल्ट इन package मिलेगा। इन इसका दोनों नाम सेम ही होता है, आपको नाम को लेकर के कंफ्यूजन नहीं होना है, है ना। इसका डिफिनीशन हम देखते हैं। The predefine package it is a collection of predefined dot class file which has been given by Sun Microsystem company to utilize them into the cross project for the basic और complex application development is called predefine package. Predefine package जो होते हैं फ्रेंड, सबसे पहले ये जो होते हैं डॉट क्लास फाइल का कलेक्शन होते हैं। डॉट क्लास फाइल का कलेक्शन का मतलब हुआ कि जब आप किसी क्लास को रन करते हो अपने java प्रोग्राम को, तो उससे आपके पास एक डॉट क्लास फाइल बनता है, तो उसी को हम बोलते हैं डॉट क्लास फाइल। तो Predefine package का मतलब हुआ कि java का जो लैंग्वेज है, जहाँ से डेवलप हुआ था java बना सन माइक्रो सिस्टम के द्वारा, वहीं से इन्होंने package बना करके दे दिया। ये आप मेरे तरफ से Predefine package लीजिए और इसमें कुछ क्लासेस है, इंटरफेसेस है, आप यूज कीजिए।
तो हम यहाँ पे बस package के बारे में स्टडी करेंगे, हम बनाएंगे नहीं package, है ना। तो इसको हम बोलते हैं Predefine package. और Predefine package के अंदर डॉट क्लास फाइल का कलेक्शन होता है। और आप समझेंगे थोड़ा डिटेल्स में जब मैं आगे चलूँगा तो। Java एपीआई मतलब कि एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। एपीआई का मतलब होता है application programming interface. Provide a large number of class group into different package according to functionality is called API. API का मतलब होता है अगर package की कलेक्शन को हम एपीआई बोलते हैं। जैसे हमने एक package बनाया, हमने एक दूसरा package बनाया, हमने एक तीसरा package बनाया, मतलब कि इन नंबर्स, मतलब कि मान लो हमारे पास दस package हो गए और उन package को फिर हम एक package के अंदर डाल दिए, तो उस वह हमारा बन जाता है एपीआई। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। It is created already by Sun Microsystem. मैं आपको बताया हूँ जो आपका Predefine package है यानी बिल्ट इन package, यह ऑलरेडी बना बनाया गया है सन माइक्रो सिस्टम कंपनी के द्वारा। और यह जो package है जहाँ से डेवलप हुआ था java programming, जहाँ से Java की उत्पत्ति हुई थी, वहीं से इस package का बना करके उसमें दे दिया गया था। ठीक है, और तो हमें बस क्या करना है, इन सब package को बारे में स्टडी करना है और हमें समझना है कि अच्छा हमें तो बना बनाया दिया गया है package, लेकिन उन सभी package का मतलब क्या है, यूज क्या है, तो उन्हीं सभी package के बारे में बस हमें स्टडी करना है, हमें कुछ करना नहीं है। तो स्टडी करते हैं। सबसे पहला जो हमारा package बना करके दिया गया था वह था जाया Java डॉट लैन package, दूसरा package था Java डॉट यूटिल, तीसरा package था Java डॉट आई ओ, चौथा था Java डॉट ए डब्ल्यू टी, पांचवा था Java dot net, Java applet, Java S Q L E T C, मतलब कि Java स्विंग, मतलब कि अभी इसमें और भी package थे लेकिन मैं आपको इतना ही दिखाया हूँ और मैं आपको इस वीडियो लेक्चर में इतना ही कवर कराऊंगा। और अगर आप इतना अगर आप समझ जाते हो तो that means कि आप और भी समझ जाओगे। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहला package जो कि Java लैन package. पहला package हम समझना स्टार्ट कर रहे हैं। देखो ये जो package है ये बना बनाया गया है सन माइक्रो सिस्टम के द्वारा, Java डेवलपर के द्वारा, ठीक ना। बस हम इस package के बारे में समझेंगे कि इस package का मतलब क्या होता है और इसमें कितने क्लासेस हैं, कितने इंटरफेसेस हैं और इसको हम कहाँ यूज करेंगे, यही चीज़ हम इसके बारे में स्टडी करेंगे, हम और कुछ इसके बारे में स्टडी नहीं करेंगे। तो इसका डिफिनीशन है, the Java lang package is a by default package in Java programming. It package work by default in all Java program.
या जो java डॉट लैन package है आपका, यह बाय डिफ़ॉल्ट package है। बाय डिफ़ॉल्ट package का मतलब हुआ कि आप कोई ऐसा प्रोग्राम लिखते हो अपने java के अंदर जो कि अपने package को इंपोर्ट करना कंपलसरी पड़ जाता है आपको, लेकिन एक यह जो package है एक ऐसा package है कि आप कोई सा java प्रोग्राम लिखो, एडिशन ऑफ टू नंबर का या सब्ट्रैक्शन का, कोई सा एक नॉर्मल भी java प्रोग्राम लिखोगे तो आपका ये बैकएंड में java डॉट लैन package चलता है, या सिस्टम के अंदर चलता है, आपको दिखाई नहीं देता है लेकिन ये चलता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। इट या जो package है ऑटोमेटिक इंपोर्टेड होता है किसमें, java programming के अंदर, मतलब कि लोडेड होता है आपके फाइल के अंदर। ठीक है, we no need to import it, इसको हमें इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ता है इस package को। ठीक है, इस package के अंदर भी क्लासेस हैं। मैंने आपको बताया था जी कलेक्शन ऑफ क्लासेस को package बोलते हैं, तो जी कलेक्शन ऑफ क्लासेस और कलेक्शन ऑफ इंटरफेसेस को package होता है। तो देखो इस java डॉट लैन package के अंदर कितना क्लासेस है, एक दो तीन चार पाँच छः और भी क्लासेस हैं। System class, string class, object class, integer class, runnable class, float class, बहुत टाइप्स के क्लासेस होंगे। ठीक है, और by default in programming backend side या बैकएंड साइड में वर्क करता है बाय डिफ़ॉल्ट। अब देखो यह जो सिस्टम क्लास है, यह जो स्ट्रिंग क्लास है, यह जो ऑब्जेक्ट क्लास के, इसका डॉट क्लास फाइल इसके अंदर आता है, इस java डॉट लैन package के अंदर। मैं आपको दिखाता हूँ, देखना फ्रेंड, ये समझना java डॉट लैन package का जो हायरार्की होता है, इसमें ये जो java आपका होता है यह बेस package होता है और लैंग जो होता है आपका सब package होता है। ठीक, तो java के अंदर हम ये डॉट का मतलब होता है कि हम package के अंदर package के अंदर एंट्री कर रहे हैं। ठीक, तो इसका मतलब होता है एंट्री। तो हम java डॉट लैन अगर लिख रहे हैं तो मतलब कि बेस package के अंदर एक सब package होगा, तो और सब package के अंदर कुछ क्लासेस होंगे। ठीक, तो देखो यहाँ पे बेस package, यहाँ पे सब package होता है, और देखो लैन package के अंदर आओगे तो इसमें आपको मिलता है क्लासेस जो कि डॉट क्लास फाइल है। System dot class, string dot class, object dot class, integer dot class, runnable dot class, array index out of bound dot exception class, float class. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कितना इसमें क्लासेस हैं, इसमें और भी क्लासेस आते हैं। ठीक, तो कहने का मतलब हुआ कि यह जो java डॉट लैन package है इसके अंदर एक दो तीन चार पाँच छः सात, अभी तो मैं आपको सात क्लासेस दिखाया हूँ, लेकिन इसके अंदर और भी बहुत सारे क्लासेस होते हैं। ठीक, अब देखो इसमें अगर मान लो आपको यूज करना है इसको क्लास को। तो कैसे आप लिखते हो अपने प्रोग्रामिंग के अंदर, आपको लिखना है इस टाइप से, how to access these classes. अगर मान लो लेट से हमें इस क्लास को अपने फाइल के अंदर लोड करना है तो कैसे लिखेंगे, Java dot lang dot object dot class. तो यह हमारा ऑब्जेक्ट डॉट क्लास फाइल है जो एक्सेस होगा, ठीक। या फिर अगर हम लिखते हैं Java dot lang dot star, तो इस स्टार का मतलब हुआ कि आप एक पर्टिकुलर क्लास को नहीं एक्सेस कर रहे हो, आप टोटल क्लास को एक्सेस कर रहे हो, ठीक है। तो इसमें जो होता है आपका import Java dot lang dot object dot class, तो ये तो आपका एक पर्टिकुलर क्लास के लिए लोड करने के लिए होता है। और अगर आप जा import Java dot lang asterisk कर रहे हो तो इसका मतलब कि आपका टोटल क्लास इसमें लोड होता है, ठीक है। नेक्स्ट package देखते हैं। नेक्स्ट package आता है हमारा java डॉट यूटिल। इस package का यूज क्या होता है, this package is use in data structure programming. इस package का यूज तब करते हैं जब हमें डाटा प्रोग्रामिंग करना होता है अपने java लैंग्वेज के अंदर तब, ठीक है। It help to take input value from user in Java programming. यह मदद भी करता है हमें java में यूजर से वैल्यू इनपुट लेने के लिए। इनपुट लेने के लिए हम कैसे लिखते हैं, import Java dot util dot scanner. यह जो स्कैनर क्लास होता है इसी क्लास की मदद से हम अपने java के अंदर इनपुट ले पाते हैं, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट है each it is known as collection framework, और इसको हम कलेक्शन फ्रेमवर्क के नाम से भी जानते हैं। It contain all utility classes into package, into this package, मतलब कि इस package के अंदर यूटिलिटी क्लासेज होती हैं। एग्जाम्पल में जैसे कौन सी क्लासेस हैं, scanner class, link list class, vector class, stack class, ETC. इसमें और भी बहुत तरीके के क्लासेस आते हैं, ठीक। इसका मैं हायरार्की आपको दिखा देता हूँ, हायरार्की कैसा होता है। जैसे यहाँ पे बेस package के अंदर आपका होता है java. जैसे आप लिखते हो ना import Java dot util dot star, तो ये जो इंपोर्ट आपका होता है ये आपका कीवर्ड होता है। java जो आपका होता है बेस package होता है, यूटिल जो होता है सब package होता है, और यह जो डॉट होता है इसका मतलब होता है क्लास को आप एक्सेस कर रहे हो। अगर स्टार लगा रहे हो तो इसका मतलब होता है कि आप टोटल क्लास को एक्सेस कर रहे हो, है ना। तो ये java हमारा बेस package बनता है, यूटिल हमारा सब package बनता है, और इसके यूटिल package के अंदर आप जाओगे तो ये सभी क्लास डॉट क्लास फाइल मिलता है। Scanner dot class, set class, set dot class, link list dot class, vector dot class, data Date dot class, calendar dot class, collection dot class, collections dot class. देखो कलेक्शन और कलेक्शन दोनों में अंतर है, ये दोनों अलग अलग क्लास है, मैं आपको आगे की प्रोग्रामिंग में समझाऊंगा। तो इसमें इतना सभी कुछ क्लासेस है, इसके आगे और भी क्लासेस होते हैं, है ना। अब देखो how to access these classes. अब इस क्लासेस को अब मैं अगर प्रोजेक्ट के अंदर यूज करना है तो कैसे यूज करेंगे। अगर हम लिखते हैं Java dot U T dot scanner, तो इसका मतलब हुआ कि हम एक पार्टिकुलर क्लास को यूज कर रहे हैं, मतलब कि इस सभी सिर्फ और सिर्फ हम इस क्लास को यूज कर रहे हैं, ठीक। अगर हम लिखते हैं Java dot U T dot scanner dot star अगर हम लगाते हैं तो इसका मतलब कि हम इस package के अंदर जित ये एक दो तीन इन जितने क्लासेस हैं एक हज़ार दो हज़ार इन सभी क्लासेस को हम यूज कर रहे हैं, सभी क्लासेस को यूज करें। जैसे यहाँ पे देखो import Java dot util dot अगर स्टार हम लगा दे रहे हैं तो इसका मतलब कि इसके अंदर जितना भी क्लासेस हैं एक दो दो हज़ार तीन हज़ार एक हज़ार ये सभी क्लासेस यहाँ पे लोड हो जाएगी आपके फाइल के अंदर, है ना। तो यह है स्टार का मतलब होता है कि ऑल, मतलब कि अगर सभी क्लासेस को लोड करना है तो आप स्टार यूज करेंगे, अगर किसी एक क्लास को यूज करना है तो उस क्लास का आप नाम लिखेंगे, ठीक है। और देखो ये क्लास नहीं होता है, ये क्लास का डॉट फाइल होता है, है ना। तो ये होता है आपका। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट जो हमारा package आता है वह आता है आपका Java dot I O package. इस package का मतलब क्या है, this package, this Java dot I O package use to perform input and output operation on file. In that case we use Java I O package. Java I O package का यूज हम तब करते हैं जब हमें किसी फाइल से रिलेटेड काम करना होता है, जैसे फाइल में रीड करना, फाइल में राइट करना, डेटा रीड करना, डेटा राइट करना, तो उस सिचुएशन में हम इनपुट आउटपुट का Java I O package का इस्तेमाल करते हैं, ठीक। और in which all the classes are available related to file operation. और यह जो package है Java dot I O package, इस package के अंदर फाइल से का रिलेटेड जितने भी क्लासेस होते हैं वह सभी क्लासेस मौजूद होते हैं। यह सिर्फ और सिर्फ फाइल हैंडलिंग के लिए यूज करते हैं। जब हम फाइल हैंडलिंग करते हैं जिसमें हम की फाइल में डेटा को रीड करते हैं, राइट करते हैं, तो उस सिचुएशन में हम इस क्लास को, इस package को हम अपने फाइल Java प्रोग्राम के अंदर लोड करते हैं और काम करते हैं। इसके अंदर देखो क्लासेस कौन कौन से होते हैं। क्लासेस होते हैं file class, input stream class, output stream class, exception class, file writer class, file reader class, ये सभी क्लासेस। इसके अलावा और भी क्लासेस आते हैं इस Java dot I O package के अंदर, ठीक। तो इसको हम बोलते हैं Java dot I O package. I hope आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अब इसका हायरार्की समझ लेते हैं।
हायरार्की होता है जैसे आप अगर फाइल के अंदर इंपोर्ट करते हो import Java dot I O dot star, तो स्टार का मतलब कि इस आई ओ package के अंदर जितना भी क्लासेस है सब क्लासेस को आप लोड कर रहे हो अपने फाइल के अंदर। अगर डॉट लगा करके क्लास का नाम लिख रहे हो तो इसका मतलब कि आप एक पर्टिकुलर क्लास को इंपोर्ट कर रहे हो। ठीक, मैं अभी बताऊंगा। अब देखो यहाँ पे ये जो जावा होता है आपका बेस package होता है, ये जो आई ओ होता है आपका सब package होता है, और इस आई ओ package के अंदर जो होता है आपका ये डॉट क्लास फाइल होता है। जैसे file dot class, input stream dot class, output stream dot class, object input stream dot class, I O exception, इसके आगे भी कुछ क्लासेस हैं। ठीक, अब देखो जैसे हमें इस क्लास को फाइल क्लास को हमें अपने प्रोग्राम में लोड करना है तो कैसे लिखेंगे, import Java dot I O dot file. ठीक, तो यह क्लास हमारा क्या होगा, फाइल के अंदर लोड हो जाएगा। या ऐसे लिखेंगे import Java dot I O dot file और यहाँ पे सेमी कॉलन लगाएंगे तो इस ये सिर्फ हम सिर्फ इसी क्लास को हम एक्सेस कर पाएंगे। और इस क्लास को जब हम एक्सेस कर पाएंगे तो इसके अंदर जितने भी मेथड्स होंगे सभी मेथड्स को एक्सेस कर पाएंगे, है ना। अगर मान लो कि लेट से हमें सभी क्लासेस को यूज करना है तो हम बारी बारी से तो नहीं लिखेंगे import Java dot I O dot input stream, import Java dot I O dot output stream. अगर मैं ऐसे लिखूं तो एक हज़ार इसमें क्लासेस हैं तो हमें एक हज़ार इंपोर्ट करना पड़ जाएगा यहाँ पे, तो बहुत हमें दिक्कत होगा, बहुत हमें तकलीफ़ होगा। तो इसको इस सिचुएशन से हटने के लिए, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास एक स्टार का कॉन्सेप्ट आता है। अब हम स्टार लगा देते हैं, import Java dot I O dot package का नाम लिखो, उसके बाद यहाँ पे स्टार लगा दो, बात खत्म, that's it. तो स्टार लगा देंगे तो मालूम पड़ जाएगा हमारे सिस्टम कंप्यूटर को कि इस स्टार का मतलब हुआ कि इस package के अंदर जितने भी क्लासेस हैं डॉट क्लास फाइल, उन सभी डॉट क्लास फाइल को प्रोग्राम के अंदर लोड कर दो। तो ये हमारा सर ये एक दो तीन चार पाँच छः, इसके अलावा और भी जो क्लासेस होते हैं सभी क्लासेस हमारे फाइल के अंदर लोड हो जाएंगे। ठीक है, बात क्लियर समझ में आ रहा है? कोई डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, लेकिन क्लियर समझ लेना क्योंकि मैं जो बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं बता रहा हूँ, है ना। नेक्स्ट package देखते हैं। नेक्स्ट package है Java dot A W T. Java A W T का मतलब हुआ एब्स्ट्रैक्ट विंडोज टूल किट। ठीक है, इसका डिफिनीशन समझते हैं। The Java A W T is also a predefine Java package which is used to develop a standalone desktop application is called Java A W T package.
ए डब्ल्यू टी का मतलब होता है एब्स्ट्रैक्ट विंडोज टूल किट। और इस package का यूज कब करते हैं? जब हमें डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनाना होता है तब। अगर हमारे क्लाइंट की रिक्वायरमेंट आ गई कि आपको एक डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनाना है, डेवलप करना है, तब उस सिचुएशन में as a Java developer Java dot A W T package का इस्तेमाल करता है और अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट करता है। बात क्लियर समझ में आ रहा है? और यह जो package है Predefine package है। मैं अभी इसमें जितना भी आपको package कराते आ रहा हूँ यह सभी package Predefine package है और ये बना बनाया package है। बस इस package के बारे में हम स्टडी कर रहे हैं यहाँ पे कि कौन सा package किस काम के लिए बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। In which we write Java main method while developing G U I graphic user interface application. और स्टैंड लोन एप्लीकेशन का मतलब हुआ कि डेस्कटॉप एप्लीकेशन, मतलब कि वह जो एप्लीकेशन होगा आपके कंप्यूटर मशीन पर ही चलेगा और वहीं पे वो डेवलप होगा। ठीक, और इस जब हम ए डब्ल्यू टी प्रोग्रामिंग करेंगे तो उसमें हम मेन मेथड लिखें लिखते हैं, लेकिन एपलेट प्रोग्रामिंग जब करते हैं उसमें मेन मेथड नहीं लिखते हैं। क्यों नहीं लिखते हैं? मैं एपलेट की वीडियो लेक्चर में समझाया हूँ, आप वहाँ से समझ सकते हैं, है ना। और ए डब्ल्यू टी का यूज करके package का हम ग्राफिक यूजर इंटरफेस प्रोग्रामिंग करते हैं। मतलब कि अगर हम एक कैलकुलेटर बना रहे हैं तो क्या हम तो ग्राफिक यूजर इंटरफेस कर रहे हैं, वही तो, तो यह कॉन्सेप्ट होता है। Its program creation and execution on same computer machine. इस या अगर हम ए डब्ल्यू टी प्रोग्राम बनाते हैं तो इसका क्रिएशन और एग्जीक्यूशन एक ही मशीन पे होता है, सिंगल मशीन पे, ठीक। लेकिन वही अगर हम एपलेट की प्रोग्राम बनाते हैं तो हम डिफरेंट लोकेशन पे चलाते हैं, किसी सर्वर वगैरह पे चलाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। It package use for develop desktop app only. यह package का यूज करते हैं सिर्फ और सिर्फ डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनाने के लिए। It do not use for web application. इसका यूज हम वेब एप्लीकेशन के लिए नहीं करते हैं। It use for desktop app development only. जैसे कैलकुलेटर, अगर आप कैलकुलेटर बना रहे हो java programming के अंदर तो इसका मतलब कि आप ए डब्ल्यू टी package का इस्तेमाल करोगे और उसके बाद आप कैलकुलेटर डेवलप करोगे। तो ये जो आप कैलकुलेटर बनाओगे ये आपका जी यू आई मतलब कि ग्राफिक यूजर इंटरफेस प्रोवाइड करेगा और आपको आ, आपका ये जो एप्लीकेशन होगा स्टैंड लोन एप्लीकेशन होगा।
ठीक है। और देखो ए डब्ल्यू टी के अंदर कुछ क्लासेस हैं और वो कौन से क्लासेस हैं मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे फ्रेम क्लास हो गया, टेक्स्ट फील्ड क्लास हो गया, बटन क्लास हो गया, लेबल क्लास हो गया, इसके आगे और भी क्लासेस आते हैं, ठीक। तो आपको आ, मैं इतना ही सिखाया हूँ, आप इसके आगे और भी क्लासेस होते हैं। इट एप्लीकेशन पर प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट्स, या जो इसमें अगर आप ए डब्ल्यू टी का कॉन्सेप्ट यूज करके अगर आप एप्लीकेशन बनाते हो, डेवलप करते हो, तो वह जो एप्लीकेशन होगा क्या होगा, प्लेटफॉर्म डिपेंडेंस होगा। डिपेंड का मतलब हुआ कि जिस प्लेटफॉर्म पे वो बनेगा, अगर विंडोज़ पे बना है तो विंडोज़ पे चलेगा, लाइनक्स पे बना है तो लाइनक्स पे चलेगा, इसका यह मतलब हुआ। और इसके अंदर क्लास होता है frame, text field, button, label, इसके आगे और होता है, ठीक है। अब मैं इसका आपको डॉट क्लास फाइल दिखाता हूँ कि इसका डॉट क्लास फाइल जो होता है package के अंदर कैसे रहता है। ये जावा ए डब्ल्यू टी का कुछ हायरार्की है package का। जैसे ये जो आपका होता है जावा, ये बेस package होता है, ए डब्ल्यू टी जो आपका होता है सब package होता है। जैसे import Java dot A W T dot अगर स्टार लिखते हो तो इसका मतलब एक दो तीन चार, ये इसके आगे और भी क्लासेस होते हैं। तो इसका मतलब कि ये सभी क्लासेस की जो डॉट क्लास फाइल है सभी आपका फाइल के अंदर लोड हो जाएगा। अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक इस क्लास को एक्सेस करना चाहते हैं तो आप लिखोगे इंपोर्ट जावा डॉट लेबल और उसके बाद सेमीकोलन लगाओगे तो आपका यही एक पार्टिकुलर क्लास एक्सेस होगा, ठीक है। और देखो इसके अंदर बेस जो आपका ये जावा होता है बेस package होता है, ए डब्ल्यू टी होता है जो आपका सब package होता है, और ए डब्ल्यू टी के अंदर देखो क्लासेस कितने हैं, label dot class, text field dot class, button dot class, frame dot class. मतलब कि ये जो सब डॉट क्लास फाइल है किसका, जो हमने क्लास दिखाया था आपको, जैसे label class, text field class, button class, frame class, उन सब का यह डॉट क्लास फाइल है। और package के अंदर याद रखना सिर्फ और सिर्फ डॉट क्लास फाइल ही होता है। और डॉट क्लास क्लास फाइल क्या होता है आपको मालूम ही है। कोई भी जावा प्रोग्राम जब हम रन करते हैं तो एक डॉट क्लास फाइल बनता है क्लास के नाम के जैसा, उसी को हम डॉट क्लास फाइल बोलते हैं, ठीक है। तो इतना बात समझ में आया। ये जो Java dot A W T package है इसका क्या यूज है, फिर से मैं बता देता हूँ। Java dot A W T जो package है इसका यूज होता है ग्राफिक यूजर इंटरफेस, मतलब कि जी यू आई ऐप डेवलपमेंट के लिए, सिंपल भाषा है। अब नेक्स्ट package देखते हैं।
नेक्स्ट है आपका Java dot net package. Java dot net package मतलब कि नेटवर्क रिलेटेड package. यह जो package है किस काम में आता है मालूम है? नेटवर्क रिलेटेड package है ये, और इसका यूज करते हैं जब हम किसी नेटवर्क पे कुछ काम कर रहे होते हैं उस सिचुएशन में। It package use for networking related work. जब हम कुछ नेटवर्क पे काम कर रहे होते हैं जावा कोडिंग के थ्रू, तो उस सिचुएशन में हम इस package का इस्तेमाल करते हैं। इस package के अंदर जो क्लासेस होता है, यूआरएल कनेक्शन होता है, फिर यूआरएल क्लास होता है, इसके आगे और भी तो बहुत तरीके के क्लासेस होते हैं, ठीक। तो यह नेटवर्क रिलेटेड package होता है, ठीक, ये बात समझ में आ गया। उसके बाद जावा नेक्स्ट package है जावा एसक्यूएल। तो इस पे यह package किस काम के लिए आता है? डाटाबेस रिलेटेड package. यह जो package है डाटाबेस रिलेटेड package है। कहने का मतलब हुआ अगर डाटाबेस से हमें कुछ काम करना पड़ता है, आ, डेटा में, डेटाबेस में वैल्यू को डालना है, फिर निकालना है, फिर इंसर्ट अपडेट डिलीट अगर करना है जावा programming के थ्रू, तो उस टाइम में हम Java dot S Q L package का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और ये जो डाटाबेस रिलेटेड package होता है, this package is use for database related work only. जब हम डाटाबेस से कुछ काम कर रहे होते हैं अपने जावा कोडिंग के थ्रू, तो उस टाइम में हम Java dot S Q L package का इस्तेमाल करते हैं। इसके अंदर देखो कनेक्शन, स्टेटमेंट, रिजल्ट सेट, इसके अंदर बहुत टाइप्स के इंटरफेसेस होते हैं, ठीक। ऑल आर द इंटरफेसेस. यह जो है एक दो तीन, अभी ये जो इसके आगे और भी है, तो इसमें ना इंटरफेस होता है, इसमें क्लास नहीं होता है, ठीक। और ये सभी इंटरफेसेस हैं, क्लास नहीं है। आपको मालूम है क्लास और इंटरफेस में डिफरेंस क्या है? अगर नहीं मालूम है तो आप मेरा इंटरफेस का वीडियो लेक्चर देखेंगे तो वहाँ से आपको इंटरफेस के बारे में जानकारी मिलेगी, ठीक। और जावा एसक्यूएल package देखो, it is use in JDBC program. जब हम जेडीबीसी प्रोग्रामिंग करते हैं तो उस, उस टाइम में हम Java dot S Q L package का यूज करते हैं। मैं जेडीबीसी के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, आप वहां से देख करके जेडीबीसी का फंडा को समझ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा जावा एक्स डॉट स्विंग। इस package का मतलब क्या हुआ? दिस package डिफिनीशन है, this package also use for Java desktop app development. तो यह भी जो package होता है जावा एक्स डॉट स्विंग, इस package का भी यूज हम जावा का जो ऐप डेवलपमेंट करते हैं, जी यू आई एप्लीकेशन बनाते हैं, कैलकुलेटर बनाते हैं, तो उसी टाइम में इसी, इस package का हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक, फिर नेक्स्ट पॉइंट है it is a extended version of A W T package. जो यह भी यह जो package है एक्सटेंडेड वर्जन है, मतलब कि एक इन्हेंस वर्जन है, ठीक है, ए डब्ल्यू टी का। ए डब्ल्यू टी के ऊपर मैं बता दिया हूँ आपको क्या होता है, तो उसी का ये एक्सटेंडेड वर्जन है, मतलब कि इन्हेंस वर्जन वाला वर्जन। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट है it contain all feature of Java A W T. यह जो कंटेन करता है क्या, ए डब्ल्यू टी का टोटल फीचर कंटेन करता है जो package है, as well as it contain extra feature for better application development. और या इसके पास और अपना भी एडिशनल कुछ फीचर है जो कि एप्लीकेशन को बहुत अच्छे तरीके से डेवलप करता है, बेटर बनाता है। ठीक, इसके अंदर देखो क्लासेस कितना है, J frame, J button, J text field, J label, ये सभी क्लासेस हैं। ठीक, ये जावा एक्स डॉट स्विंग के अंदर इट एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंस, और इसमें जो आप एप्लीकेशन बनाते हो वह एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता है। प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट का मतलब हुआ अगर आप एप्लीकेशन विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम पे बनाते हो तो आपका वही एप्लीकेशन लाइनक्स पे भी चल जाएगा, यूनिक्स पे भी चल जाएगा, उबंटू पे भी चल जाएगा, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे चल जाएगा। ठीक है, उसको बोलते हैं हम इंडिपेंडेंस। ठीक है, तो स्विंग का फंडा समझ में आया। ए डब्ल्यू टी का तो इसमें फीचर है ही, लेकिन साथ ही साथ इसके पास एक्स्ट्रा फीचर भी है। ठीक है, और इसके अंदर क्लासेस क्या होता है, J frame, J button, J text field, J label, मतलब कि इसके आगे फ्रेम, बटन, टेक्स्ट फील्ड के आगे देखो जे लग गया है। अगर जे लग गया तो समझ जाना कि आप जावा स्विंग की हम बात करें। और इस एक्स का मतलब होता है एक्सटेंडेड वर्जन, मतलब कि इनहेंस वर्जन। ठीक है, बात क्लियर समझ में आ गया यहाँ तक। अब इस तो आपको यहाँ तक बात समझ में आया Java X dot swing package तक। ओके, तो अब मैं आपको एक एग्जांपल कराता हूँ जिसमें एक package का इस्तेमाल करूँगा, कोई भी package होगा प्री डिफाइन जो आपको कराया हूँ, और एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूँ। तो अब चलते हैं एग्जांपल देखते हैं। एग्जांपल है write a program in Java to util package. हम जावा यूटिल package का इस्तेमाल करेंगे अपने प्रोग्राम के अंदर, और इस फिर आगे हम प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे। और ये आपको मालूम चल पड़ गया है कि जावा यूटिल जो package है यह एक प्री डिफाइंड package है और इसके अंदर क्लासेस और इंटरफेसेस हैं, है ना। ओके, तो हम इस package का इस्तेमाल करते हुए हम आगे कंटिन्यू करते हैं प्रोग्राम। सबसे पहले हमने इस package के अंदर एक क्लास होता है स्कैनर क्लास, इसको लोड किया, import Java dot U T dot scanner, इस क्लास को हमने लोड कर लिया। आपको इस package के बारे में मैं बताया था इंट्रोडक्शन पार्ट में कि इस package का यूज करके हम यूजर से इनपुट भी लेते हैं।
तो अब हम इनपुट लेंगे यूज़र से, ठीक है। तो इस स्कैनर क्लास को हमने फाइल के अंदर अपने लोड कर लिया। उसके बाद हमने एक क्लास बनाया जिस क्लास का हमने नाम रखा मेन, है ना। अब अब मेन क्लास की यहाँ से बॉडी स्टार्ट होता है और देखो, और उसके बाद अब इसके अंदर हम मेन मेथड लिख लेंगे इस क्लास के अंदर, public static void main string array argument, ठीक है। स्कैनर क्लास की हमें हेल्प करके एक प्रोग्राम बनाना है, तो हम सिर्फ क्या करेंगे, स्कैनर क्लास का यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेंगे और इसके कंस्ट्रक्टर के अंदर सिस्टम डॉट इन पास कर देंगे, ठीक है। इंटीजर में हम ए बी सी तीन वेरिएबल लेंगे। यूज सिंपल हम एडिशन ऑफ टू नंबर का प्रोग्राम बना रहे हैं। बस हमको आपको ये समझाना यहाँ पे चाह रहा, चाह रहे हैं कि हम Predefine package को कैसे इस्तेमाल करते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। तो वही आपको मैं समझा रहा हूँ। और उसमें से हम स्कैनर क्लास मैं यहाँ पे यूज किया हूँ। मैसेज देंगे system dot out dot print enter first value. User को हमने मैसेज दिया, यूजर को मिलेगा मैसेज, यूजर इंटर अपने कर कंसोल पे करेगा आ, अपना फर्स्ट वैल्यू, ठीक है। उसको हमने D dot next int method चलाया, जो कि स्कैनर क्लास के अंदर एक मेथड होता है नेक्स्ट इंट। इस मेथड के थ्रू हम वैल्यू को पास कर देंगे ए वेरिएबल के अंदर, ठीक है। और ये वेरिएबल के अंदर वैल्यू चला गया। फिर दूसरा मैसेज देंगे system dot out dot print line enter second value. User ने फिर वैल्यू दूसरा इंटर करेगा, डी डॉट नेक्स्टिंग मेथड चलाएंगे और बी के अंदर वैल्यू पास कर देंगे। ए के अंदर वैल्यू आ गया, बी के अंदर वैल्यू आ गया। अब C equal to A plus B कर देंगे, ठीक है। ऐड हो गया यहाँ पे दोनों वेरिएबल का वैल्यू। और उसके बाद हम system dot out dot print करना sum of A and B को हम यहाँ पे सम को प्रिंट, मतलब कि सी को प्रिंट करा लेंगे, इस वेरिएबल को यहाँ पे प्रिंट करा लेंगे। यहाँ पे मेन मेथड को बंद कर लेंगे और यहाँ पे क्लास को बंद कर लेंगे। प्रोग्राम को सेव करेंगे, कंपाइल करेंगे और रन करेंगे तो कुछ इस प्रकार आएगा। सबसे पहले इंटर फर्स्ट वैल्यू टेन डाला, इंटर सेकंड वैल्यू ट्वेंटी डाला, sum of A into B, A and B thirty, ठीक है। तो हमने इस वीडियो के अंदर आपको सबसे पहले Predefine package का मतलब समझाया, उसके बाद इसके कितने टाइप होते हैं, Predefine package के अंदर कितने और package हैं, ठीक है, उन package के अंदर क्लासेस कितने हैं, उस क्लासेस के अंदर डॉट क्लास फाइल कितने हैं, ये सभी चीज़ें मैंने आपको डिस्कस करते लेकर के यहाँ तक एक प्रोग्राम तक लेकर के आया हूँ, ठीक है। अब आपको टोटल चीज़ का फंडा पता चल गया है। अब इस प्रोग्राम को हम कंप्यूटर मशीन पर चला करके देखेंगे।
तो फ्रेंड, हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर मशीन पर और आपको दिख रहा है हमने प्रोग्राम को सबसे पहले कंपाइल किया और उसके बाद रन किया। तो first enter first value, enter first value में हमने टेन डाला, enter second value, enter second value में हमने ट्वेंटी डाला और टेन और ट्वेंटी का जो सम आ गया थर्टी आ गया। तो यही कंसेप्ट है आपका java डॉट यूटिल package का। और इस package का यूज करते हुए हम हमने आपको एक प्रोग्राम बनाकर भी दिखाया। और ये जो java डॉट यूटिल package है यह एक Predefine package है java programming का। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.